तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के internet browser जो कि बीटा वर्जन वाला है दोस्तों, उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। तो उस अपडेट के बारे में आगे आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung internet browser जो बीटा वर्जन वाला है उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ यहाँ पर गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद माय अपडेट्स में जाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे एक नया अपडेट्स यहाँ पर आपको अवेलेबल दिख रहा होगा। ये है 18.0.47 वर्जन का ये नया अपडेट आया है, जो कि इसमें क्या लिखा गया है, इस अपडेट में क्या दिया है उन्होंने, मैं यहाँ पर कर लेता हूँ। आप देखेंगे इस अपडेट में क्या किया है, बग फिक्स एंड स्टेबलाइजेशन को इम्प्रूव कर दिया गया है। और यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, इस अपडेट को 7 जुलाई 2022 को रोल आउट कर दिया गया था। इस अपडेट का जो साइज़ है 100 एमबी का ये साइज़ है। इसमें दोस्तों पहले तो मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ। इस अपडेट में होना क्या वाला है दोस्तों, जो पहले जो 18 वर्जन वाला जो आया था आप देखेंगे, इसमें मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई थी। अगर आपको नहीं पता 18 वर्जन में क्या क्या नया चेंजेस आए थे, उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, जाके आप देख सकते हैं। इस वीडियो में क्या करा है, जो भी मतलब जो आप जैसो जैसा कि ये है बीटा वर्जन है, मतलब कि डेवलपिंग वर्जन है या बोल सकते हैं टेस्टिंग वर्जन है, इसमें बग्स तो होते ही हैं। अब उन्होंने क्या करा है, इस बार जो नया अपडेट्स दिया है, जो कि कोई बग्स थे या फिर कोई और कोई प्रॉब्लम थी उसको फिक्स किया गया और स्टेबलाइजेशन को इम्प्रूव कर दिया गया। अगर आप इसको यूज़ करते होंगे, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स होंगी तो यहाँ पर वो सॉल्व करने की कोशिश की गई है। तो इस अपडेट के बाद हम इसको यूज़ करके देखते हैं कि क्या इसमें चेंजेस किए गए। तो इसको होने देते हैं इंस्टॉल। तो दोस्तों ये अपडेट हो चुका है। अपडेट करने के बाद नॉर्मली इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ ओपन करेंगे तो आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा कि जितने भी आपके कुछ रोज होंगी वो सब यहाँ पर खुल जाएंगी। आप देख सकते हैं ये नॉर्मल यहाँ पर खुल गया है। और अगर आप कोई वेबसाइट भी यहाँ पर खोलना चाहेंगे तो आप इजीली यहाँ पर खोलेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पर जो पहले सेटिंग थी सब यहाँ पर आपको वैसा कहीं से मिलेगा। मतलब कि यह है कि जो भी इसमें पहले प्रॉब्लम थी उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। अगर आपको यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम आ रही होगी तो उस पर उसको रेक्टिफिकेशन कर दिया गया। दोस्तों इस ऐप में मेनली क्या किया गया है, जो भी कुछ इस ऐप में प्रॉब्लम थी उसको रेक्टिफिकेशन कर दिया गया है। अब इसमें कोई भी बग नहीं है। अगर आप कोई भी चीज़ इसमें यूज़ करेंगे तो विदाउट बग किए यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। आप देखेंगे बहुत ही स्मूथली ये ऐप चल रही है। अगर आपने कितनी भी यहाँ पर मैंने कितनी सारी यहाँ पर टैब्स खोल रखी हैं, आप देखेंगे उसके बाद भी ये स्मूथली वर्क कर रहा है। तो मतलब ये है कि इस अपडेट के बाद इसको स्मूथली कर दिया गया। जो भी बग्स थे इस ऐप में यहाँ पर उसको रेक्टिफिकेशन कर दी गई है और बग्स को यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। और बाकी पहले ही इसमें कोई ना कोई सेटिंग्स जो की थी नॉर्मली जोड़ी गई थी, अब आपको सब यहाँ पर ईजिली मिल जाएंगी। आप यहाँ पर जाएंगे तो आप यहाँ पर पूरी सेटिंग कर सकते हैं प्राइवेसी रिलेटेड। तो आप यहाँ प्राइवेसी का अलग टैब दे दिया गया था, यहाँ पर आप प्राइवेसी कर सकते हैं पूरा। यहाँ पर जोन जोन सी ऐप आपको ट्रैक कर रही है सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसके नीचे ब्लॉक कर सकते हैं, बैक डिटेक्शन, ब्लॉक पॉपअप्स एंड ये बहुत सारे आप यहाँ पर चीज़ें कर सकते हैं।
ठीक है, कि जो जो ऐप्स दिखी हैं डायरेक्ट internet browser को एक्सेस ना कर सकें, आप यहाँ से ब्लॉक भी कर सकते हैं। और यहाँ पर कर दिया गया था, एक ऑप्शन और दिया गया था स्विच टू सिक्योर कनेक्शन। अगर मान लो आप कोई भी वेबसाइट खोलेंगे तो वो आप वहाँ पर H T T P P S पे ही ओपन हो, ताकि आपका जो सिक्योरिटी है वहाँ पर आपकी बनी रहे। मतलब कि इस ऐप में फिलहाल अभी बग्स को फिक्स कर दिया गया है। दोस्तों यही नया अपडेट था, उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें मेरी कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार मेरे चैनल Subscribe करना ना भूले, और साथ में जो नोटिफिकेशन वाला आइकन दिखता है ना, इसको दबाना भी ना भूले, ताकि मैं जैसे ही कोई नई वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले वहाँ पर नोटिफिकेशन आए। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूले, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।